लाइव विद ज्योति। ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਜੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਔਨ Sanjha Punjab ਟੀਵੀ, ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਬੋਲ। नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं दिल खोल के बोल live with your host Jyoti Sharma. उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे हैं, तंदुरुस्त हैं और गर्मी के इस मौसम को एंजॉय कर रहे हैं पूरी सेफ्टी के साथ। सेफ्टी के साथ इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अक्सर हम लोग जोश के साथ होश हमारे जो है गुम हो जाते हैं, स्पेशली जब हम बीच पे जाते हैं या किसी ओपन एरिया में जाते हैं, हम लोग ये भूल जाते हैं कि वो जो पानी है वो हमारा दोस्त कभी भी नहीं बन सकता, बीच का पानी स्पेशली। और जो आसपास का वातावरण होता है, मान लीजिए हम किसी पार्क में गए हैं, ओपन एरिया में गए हैं, वहाँ पर कीड़े मकोड़े भी हो सकते हैं। बेशक ये कंट्री बहुत अच्छी है, खूबसूरत है, लेकिन जो नेचर है वो तो सेम ही रहेगी ना। नेचर की नेचर तो कभी बदलेगी नहीं, क्योंकि नेचर की नेचर में ही बहुत सारे कीड़े मकोड़े भी रहते हैं। जिस तरह से हम घरों में रहते हैं, नेचर उनके लिए वो घर है। सो इसलिए जोश के साथ होश कायम रखें, बाहर जाएँ अपनी फैमिली के साथ या आप अकेले अपने फ्रेंड्स के साथ भी जाएँ तो अपना ध्यान रखें और सेफ्टी का पूरा ध्यान रखें। मास्क ज़रूर लगाएं, वैक्सीनेशन जिन्होंने नहीं करवाए हैं वो ज़रूर करवाएं और जिन्होंने करवा लिए हैं वो भी मास्क स्टिल ऑन रखें और हाथों को बार बार धोएं। खैर, हमेशा की तरह आज फिर मैं हाजिर हूँ अपने ख़ास मेहमान के साथ लेकर ख़ास चर्चा। और आज की ये ख़ास चर्चा बहुत ही ख़ास है, वो इसलिए क्योंकि हमारे साथ हैं गुरुदत्त वैद जी, जो कि होम्योपैथी के माहिर हैं और होम्योपैथी फील्ड में बहुत सालों से वो काम करते आ रहे हैं। बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट केसेस उन्होंने हैंडल किए हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरह के पेशेंट से वो रोज़ मिलते हैं। सो आज की जो हमारी चर्चा होगी होगी वो होगी हमारे गर्मी के मौसम के बारे में कि जब वेदर चेंज होता है, गर्मी शुरू होती है या सर्दी शुरू होती है, तो किस तरह की प्रॉब्लम्स जो है हमारी हेल्थ को लेकर होती हैं और अगर हेल्थ को लेकर वो प्रॉब्लम्स होती हैं तो होम्योपैथी में उसका ट्रीटमेंट कैसे होता है। सो आइए मिलते हैं हमारे आज के ख़ास मेहमान गुरुदत्त वैद से। Gurudutt ji, welcome to the studio. नमस्कार, क्या हाल है?
नमस्कार सबको, Sanjha Punjab के सब दर्शकों को मेरा भी नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और हेलो।
सो आपका कैसा रहा वीकेंड, लास्ट वीकेंड? खूब खूब ज़ोरों शोरों से गर्मी पड़ रही है इंडिया वाली।
लास्ट वीकेंड बहुत बढ़िया रहा। हाँ, गर्मी तो पड़ रही है और जैसा आप, आपने कहा कि इस गर्मियों में अक्सर लोग जो हैं, खासकर यहाँ की अगर हम बात करें तो बीच पे जाने का सबका बहुत मन होता है और वहाँ पे जाके जैसे आपने कहा भूल जाते हैं।
<laughs> हाँ जी, बिल्कुल। हम्म।
एक बहुत पुरानी कहावत भी है जो कि मैं अपने बुजुर्गों से सुनी, वो ये थी कि पानी, आग और चाकू, इसके साथ कभी मस्ती मत करो, इनका उपयोग करो सही तरह से।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये ये बिल्कुल, ये कभी भी दोस्त नहीं बनते किसी के।
बिल्कुल।
या
सो दूसरा एक और भी कहावत है कि बचाव में ही बचाव है।
बिल्कुल।
जितना आप अपने आप को बचा के रखोगे, और वो तो अभी सबने मेरा ख्याल सीख ही लिया है कोविड की वजह से कि आप अपने आप को जितना बचाओगे, अपने कोई नहीं, आप अपने और आस पड़ोस के दस से ज़्यादा लोगों को आप बचा सकते हो।
हाँ जी। बिल्कुल, because अभी देखिए रिसेंटली जो बीच पर, विसाखा बीच पर एक रिसेंटली हैपन हुआ है जिसमें एक 22 इयर्स का लड़का जो है यंग अमृतसर का रहने वाला था और उसकी डेथ हो गई है डूब के।
वेरी सैड। यस,
लाइक बहुत ज़्यादा दुखद ये खबर है। मुझे बहुत ज़्यादा दुख लगा कि हम लोग इतने नौजवान होकर, समझदार होकर हम लोग ऐसे नादानियाँ क्यों करते हैं।
ये देखिए जी, जो अलड़पन है ना, ये जवानी का ही अलड़पन होता है।
हाँ जी। बिल्कुल।
लेकिन बच्चों को ऐसे जो भी आ रहे हैं हमारे स्टूडेंट खासकर, या दूसरे भी जो यंग बच्चे हैं, उन्हें ये सोचना चाहिए कि उनके पीछे उनके माँ बाप का क्या हाल होगा।
हाँ जी। बिल्कुल, बिल्कुल। और वो इकलौता लड़का था।
वो पढ़ने के लिए आया था यहाँ पे बच्चा, और देखो उसका क्या अंजाम हुआ।
हाँ जी। बिल्कुल।
खैर, इन चीज़ों को हमें बहुत ध्यान रखना चाहिए। और खासकर अभी बात करिए आपने गर्मियों की, गर्मियों में कुछ तरह की ऐसी बीमारियाँ आती हैं जो कि सिर्फ गर्मियों में ही होती हैं।
हाँ जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल। गर्मियों में या कुछ तरह जब भी वेदर चेंज होता है ना, हमारे पहनावा चेंज होता है, हमारा रहन सहन चेंज होता है, हमारा खान पान चेंज होता है, और जब बाहर का वेदर चेंज होता है तो वो कहीं ना कहीं हमारी सेहत को इफ़ेक्ट करता है।
यस, बहुत इफेक्ट करता है जी। और
तो जब वेदर चेंज होता है, चाहे वो गर्मी से सर्दी हो तो सर्दी से गर्मी हो, किस तरह के केसेस आप हैंडल करते हैं?
देखिए, सबसे बड़ी तो मैं आपको ये बात बताऊं कि होम्योपैथी ही एक ऐसी पद्धति है, जहाँ तक मैं अपने आप में जो पढ़ा है, कि इसमें मौसम के हिसाब से दवाइयाँ हैं
हम्म हम्म। ओके।
कि ये बीमारी तब मौसम में आए। जैसे डायरिया है, डायरिया जो गर्मियों में आता है उसके लिए अलग मेडिसिन है, सर्दियों में आता है उसके लिए अलग है,
हाँ जी। ओह!
और जो फॉल्स में आता है उसके लिए अलग है।
अच्छा। वाह!
वही कि हमारे शरीर को उसने किस तरह से इफेक्ट किया। इसलिए होम्योपैथी में जो है इंडिविजुअल के लिए जो दवाई हम तैयार करते हैं, जैसे कहते हैं कि भाई it is a custom made, और जब कस्टम मेड दवाई होती है तो इसलिए वो जल्दी असर करती है।
हाँ, हाँ। ओके। हम्म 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 हम्म। हाँ जी। ओके।
होम्योपैथी में कोई ये नहीं है कि देर से असर होगा, खासकर जो अक्यूट केसेस हैं उनमें फौरन उसी वक्त।
हम्म हम्म। ओके।
और जैसे अभी हम बात कर रहे हैं गर्मियों की बीमारियों में, खासकर गर्मियों में एक तो मैं ये बताऊंगा कि आपको दवा से कैसे ठीक होना और बिना दवाई के आपको क्या क्या करना चाहिए।
हाँ जी। हम्म हम्म।
खासकर यह कि आप जब भी घर से बाहर निकलते हो गर्मियों में, एक तो अच्छी तरह से आप पानी वानी पी के निकलो ताकि डिहाइड्रेशन ना हो, और डिहाइड्रेशन से ही जो है वॉमिटिंग और डायरिया भी लग सकता है, और ये दोनों चीज़ों से डिहाइड्रेशन भी हो सकती है।
हम्म हम्म। हम्म, डिहाइड्रेशन ना हो ताकि। हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। और
और आपकी त्वचा भी जो है वो आप पानी पी के जाएंगे तो अच्छी तरह से पसीना वगैरह जो भी आना होगा वो सही आएगा, आपकी किडनी उससे बचाव रहेगी।
हम्म हम्म।
और दूसरी चीज़ ये है कि सर्दियों में आपने देखा है कि गर्मियों में आप बाहर निकले पानी भी आपने पिया या कोई भी टॉवल या गर्म आप अपने पास रखें, उसे भिगो के रखिए, अपने सिर पे रख ले अगर आप बाहर हो।
हाँ जी। हम्म हम्म।
नॉर्मली आप निकल रहे हो, ऑफिस के लिए भी निकल रहे हो, कहीं आपको पानी हो सकता है ना मिले, तो अगर आप पी के गए हो तो आपको प्यास नहीं तंग करेगी, इसका बहुत ध्यान रखें।
हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल।
और दूसरी चीज़ ये है कि आप लाइट से लाइट रंग के कपड़े पहनिए, ताकि सूरज की जो किरणें हैं वो उसकी जो हीट है वो आपके कपड़ों में ऑब्जॉर्ब ना हो।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
ये बहुत अहम एक चीज़ है,
और I think try करें कि कॉटन के कपड़े ज़्यादा पहने तो कि कॉटन जो है वो अच्छा रहता है गर्मियों के सीज़न के लिए स्पेशली।
कॉटन के कपड़े पहने। यस,
लेकिन खैर हमारा ये मुल्क ऐसा है कि जहाँ पर हमें अचानक ही गर्मी हो जाती है, अचानक ही हवा चलने लग जाती है, अचानक ही ठंड हो जाती है, तो बड़ा ट्रिकी वेदर है यहाँ का।
तो इसलिए बैट इसलिए बेटर यह है कि ऑलवेज फुल स्लीव की पहनो।
या क्योंकि अ, कहते हैं ना कि अंडर ड्रेस होने से बेटर है ओवर ड्रेसअप हो जाओ, क्योंकि जब आप अंडर ड्रेसअप होते हो तो you never know क्या कोई कौन कैसा मौसम आ गया, बाहर गए हो और अचानक ठंड हो गई है तो आपने पतले कपड़े पहने हैं, हाफ स्लीव्स पहने हैं, स्लीवलेस पहने हैं, तो उसमें हैंडल करना थोड़ा मुश्किल होता है, बीमार होना भी जल्दी चांसेस रहते हैं बीमार होने के भी।
यस, इसलिए ज्योति जी मैं हमेशा अपने ट्रंक में गाड़ी के उसमें एक हल्की सी जैकेट हमेशा पड़ी रहती है, चाहे मुझे ज़रूरत हो चाहे ना हो।
हाँ जी। बिल्कुल। होना चाहिए या।
यस, वो सभी को मैं ये कहता हूँ, घर वाले बच्चों को भी कहता है अगर शाम को निकल रहे हैं, अरे भाई फुल स्लीव की पहन लो, उससे अच्छा एक तो ठंड बची, दूसरा आपको मच्छर से भी बचाव होगा।
हाँ जी। हाँ जी। मच्छर से बचाव होता है या बिल्कुल।
अब मच्छर ने अगर काटा है आपको तो आपको कई तरह की तकलीफें होंगी, गमोड़िया में निकल आती हैं या कुछ टाइम के लिए आपको खुजली होती है उसके ऊपर, आप बड़े तंग से हो जाते हो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और अगर खुदा न खास्ता मच्छर अगर मलेरिया वाला हो तो आपको मलेरिया होगा, यहाँ पे वो नाइल की बीमारी जो है वो हो जाती है।
हाँ जी। हाँ जी, तो उसकी भी दवा इलाज है?
सो हाँ, वही कह रहा हूँ, होम्योपैथी में अगर आपको मच्छर ने काटा है, पहले तो यह है कि भाई आप कुछ ना कुछ ज़रूर ऐसा चीज़ें लगाएं जिससे कि मच्छर रिपल्टेंट जैसी जो चीज़ें हैं ताकि आपके पास ना आए।
हाँ जी। हम्म हम्म।
अब मच्छर ने काट ही लिया आपको, तो होम्योपैथी में एक मेडिसिन मैं आपको बता देता हूँ, उसका यूज़ किया जा सकता है। दो मेडिसिन बहुत ही अहम है, एक है एपिस जो कि मक्खी से बनती है, शहद की मक्खी से बनती है, उसके डंक से बनती है, और दूसरी है कि लीडम पॉल।
ओके। ओके।
इनको अगर आप मच्छर ने जैसे ही काटा है उसके ऊपर आप घिस दो तो आपको आराम आ जाएगा।
लाइक होम्योपैथिक में ऑइंटमेंट भी आते हैं?
ऑइंटमेंट भी आती है, लेकिन ये इसका जो डिल्यूशन है, मदर टिंचर है, उसे भी आप ऊपर डाल के उस जगह पे रब कर दोगे तो उसका भी फायदा।
ओके।
अगर और कुछ भी नहीं आपके पास तो आप नमक ले लीजिए, नमक को थोड़े से पानी में भिगो के कोई भी कप उसके ऊपर आप रब कर, तो that will also give you some relief immediate.
हम्म हम्म हम्म। हाँ जी। या अभी Recently हम लोग बाहर गए हुए थे घूमने अ, और कॉटेज में, तो हम जब हम फेरी में जा रहे थे तो अचानक पता नहीं, और मुझे पता भी नहीं चला वहाँ मॉस्किटो था नहीं था, और हम लोग जस्ट खड़े थे, थोड़ी देर बाद अचानक मेरे रैशेज हो गए और जैसे जिसको जिसको हम कहते हैं तफड़ हो गए जी, है ना, पैचेज हो गए, वो अचानक होने लग गए और हैवी हैवीनेस लगने लगी मुझे।
हाँ हाँ।
तो मुझे ऐसे लगा कि शायद कोई ऐसा मॉस्किटो होगा जो मुझे दिखाई नहीं दिया, पर वो काट के चला गया, निकल के चला गया, राइट। सो रेडनेस आ गई, लेकिन मैंने जैसे ही सैनिटाइज़र ज़्यादा सारा लगाया, कुछ ही सेकंड्स में वो चीज़ गायब हो गई, मतलब ठीक हो गया मेरी वो रेडनेस। तो I think in चीज़ों को साथ में होना बहुत ज़रूरी है आपके पर्स में always, Right.
बिल्कुल, मस्ट carry something.
So आप किस तरह की प्रॉब्लम्स देखते हैं सीनियर्स में स्पेशली जब वेदर चेंज होता है?
सीनियर्स में एक तो डिहाइड्रेशन बहुत जल्दी उनको होती है, उसकी वजह से बहुत से लोगों को हार्ट अटैक भी आ जाता है इससे, क्योंकि अंदर पानी कम हो गया, उनका ब्लड प्रेशर भी कईयों का हाई हो जाता है।
हम्म। या बिल्कुल। अभी रिसेंटली मैं ये न्यूज़ एक पढ़ रही थी कि सीनियर होम में डिहाइड्रेशन से भी एक सीनियर की मौत हुई है।
यस, अक्सर क्योंकि पानी थोड़ा सा कम पीते हैं कई बार, कई लोग इसलिए पानी कम पीते हैं कि बार बार पेशाब आएगा।
राइट। हाँ, इस चिंता से। या
तो आपको पानी जो है, मैं सीनियर्स को यही एडवाइस करूंगा कि पानी वो खूब पीते रहें।
सो कोई ऐसी चीज़ है जैसे कभी कभी हम लोग अ, ऐसे पानी नहीं पी पाते ज़्यादा, लेकिन उसमें कोई फ्लेवर अगर ऐड कर दें या कुछ।
देखिए, कुदरत ने आपको गर्मियों में इतने अच्छे फल दिए हैं, सब्जियां दी हैं जो पानी से भरपूर है, जैसे कि कुकम्बर है जिसे हम खीरा बोलते हैं, वाटरमेलन है, इसका उपयोग करो खूब।
हम्म। हम्म। हाँ जी। हाँ जी। हम्म हम्म। ओके, ठीक है। सो ये एक तो होगी डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम, और किस तरह के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं अगर हम अपना प्रॉपर ध्यान नहीं रखते समर में?
देखिए, आंखों की भी प्रॉब्लम आ जाती है।
हाँ जी।
कई बार ऐसा होता है कि बहुत पसीना आया तो जो है पसीना आंखों में गया तो आपको आंखों में इन्फेक्शन हो जाती है, रेडनेस आती है।
ओके ओके।
एक तो ये बड़ी है।
हाँ जी।
अच्छा, दूसरी है हेडेक,
हम्म ओके।
जिसे कि हम हीट स्ट्रोक भी क्या बोल देते
ओके, ठीक है।
हैं, ये अक्सर होता है।
तो वो जब होता है तो हमें हाँ, हीट रैश भी होते हैं यहाँ।
और हीट रैश भी होते हैं, जिसे पित्त बोल देते हैं।
हाँ जी। या तो इन सबको क्योर करने के लिए होम्योपैथिक से भी इलाज होता है?
होम्योपैथी में बड़ा अच्छा इलाज इसका।
क्योंकि जनरली हमेशा।
मैंने जैसे आपको पहले बताया कि मौसम के हिसाब से हमारे पास दवाइयाँ हैं।
हाँ जी।
अब जैसे पित्त निकलती है तो उसके लिए जो है एक नेट्रम कार्ब हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि पित्त के लिए बहुत अच्छी है।
ओके। हाँ जी। हम्म हम्म।
ग्लो नाइन है, जलसीमियम वगैरह है, बेलाडोना है, इसी तरह से।
हम्म हम्म। ओके। हाँ जी।
अगर आपके पास ये कोई दवाइयाँ नहीं है तो आम घरों में मीठा सोडा होता है।
हाँ जी।
मीठा सोडे का जो है ना उसे घोल बना लो हल्का सा और उसे आप अपने शरीर पे जैसे करते हैं थोड़ा सा रब कर लो।
हम्म हम्म। हाँ जी।
अगर किसी के पित्त निकली है तो पाँच सात मिनट बाद नहा लो तो उसको इमीडिएट रिलीफ मिल जाएगी।
ओके। ओके।
या आप जो मीठा सोडा है उसे टेलकम पाउडर में मिक्स कर लो हाफ हाफ, तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
बहुत सी चीज़ें तो हमारे पास ही होती हैं, हम उसका इस्तेमाल ही नहीं करते,
हाँ जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ऐसे ही जब हम आ, कहीं घूमने जाते हैं, मान लीजिए पार्क में गए या बीच पर गए, तो हमारी कई बारी हमारी स्किन बर्न हो जाती है, है ना?
जैसे हम स्किन बर्न बोलते हैं।
तो उसका इलाज कैसे कर सकते हैं हम?
उसका इलाज जो है वही है, एक तो नेट्रम और होम्योपैथिक है, ये बहुत पेनफुल होती है, उसके लिए जो भी नोट करना चाहिए, एक नेट्रम कार्ब नेट्रम मेडिसिन है हमारी, एक पल्साटिला मेडिसिन है जो कि बहुत बढ़िया, और दूसरा एक रेडिएशन की वजह से ऐसे ही होती है तो उसमें भी एक नेट्रम सल्फ मेडिसिन है और बेलाडोना है।
क्योंकि वो कभी कभी बड़ी पेनफुल भी होती है। हाँ। ओके। हम्म हम्म। ओके।
इनका काम यह है कि वो रेडिएशन हीट से जो भी तकलीफ आती है उसे रोकती है।
हम्म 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 हम्म।
और अगर इनको कई लोग हैं, आपने यहाँ पर देखा या हिंदुस्तान में भी आजकल तो ये सन क्रीम वगैरह लगाते हैं, अगर कोई इसे अफोर्ड नहीं कर सकता या किसी वजह से भूल, मतलब भूलने का तो इलाज अलग है, हाँ, या कईयों को होता है इससे एलर्जी होती है, उनके लिए सिंपली बोलता हूँ कि ऐसे मौसम में आजकल जो है शकरकंदी बहुत होती है।
हाँ जी, सनस्क्रीन, हाँ जी। कभी कभी हम लेजी हो जाते हैं कि छोड़ो क्यों लगानी है ना। यहाँ कहीं को एलर्जी होती है, हाँ जी। हाँ जी, शकरकंद बहुत होती है।
ये तो आप शकरकंदी खाएं ज़रूर, एक छोटी सी गट्ठी रोज़ाना, जो कि आपको इसमें एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि आपको जो है स्किन के जो कैंसर है उससे बचाती है।
ओके। हम्म हम्म। ओके।
एंड ये स्किन कैंसर जो है ये अल्ट्रावायलेट रेज से होता है।
मतलब डेली एक खानी चाहिए इंसान को शकरकंदी एज ए मेडिसिन, राइट?
एक खानी चाहिए, यस यस, हाँ, एज ए मेडिसिन आप खाइए, आपको बचाव होगा।
हाँ।
वही क्या ना, बचाव में ही बचाव है।
हाँ जी।
ये जो प्रिवेंटिव चीज़ें हैं अगर हम इनका यूज़ प्रॉपर करें तो हमें बीमारी ही नहीं आएगी।
हाँ जी। हाँ जी।
बेटर ये है ना कि हम क्यों दवाई खाएं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कहते हैं प्रिकॉशन लेना बेटर है, अगर आप प्रिकॉशन ले लें तो।
कुदरत ने हमें, या कुदरत हमारे साथ साथ उन्होंने सब कुछ चीज़ें बनाई है, लेकिन हम कुदरत को चोट देते हैं, उसका कहना नहीं मानते, बॉडी का कहना नहीं।
बिल्कुल। हम लोग आर्टिफिशियल चीज़ों के पीछे भाग पड़ते हैं।
यस, वही मैं बता रहा कि अगर ये शकरकंदी को अच्छी तरह से आप बॉयल कर लो, खूब अच्छी बॉयल कर लो और उसका पेस्ट बना लो,
हम्म हम्म। ओके।
उसी वक्त नहीं बना तो आप बना के अपने फ्रिज में रख लो।
ठीक है।
तो जब आपने घर से बाहर निकलना है तो उस पेस्ट को अपने जहाँ जहाँ भी आप एक्सपोज होना एरिया, उस पर अच्छी तरह से उसको रगड़ दो।
हम्म हम्म। तो ये एक नेचुरल सनस्क्रीन हो गई तैयार आपके लिए, स्पेशली जब आप बीच पे जा रहे हैं जहाँ आप, आपको पता है कि आपने ज़्यादा देर सन के अंदर रहना है, तो आप अ, ये रेमेडी, होम रेमेडी कर सकते हैं, राइट?
बिल्कुल नेचुरल सनस्क्रीन है। यस, होम रेमेडी है, आप आजमा के देखिए, फिर आप याद करोगे।
शकरकंदी को लाइक बॉईल करके उसको अच्छे से उसको पीस लीजिए ब्लेंडर में, फिर उसको लाइक छिलके समेत, छिलका उतार के, तो छिलका उतार के उसको ब्लेंड कर लीजिए।
अच्छी तरह से बॉईल कर लो या ना छिलका उतार के
उसके बाद उसको जब आप बीच पर जाएं, जाने से पहले, सन में जाने से पहले आप उसको अपने बॉडी पर अच्छे से रब कर लें क्रीम के जैसे, राइट?
बिल्कुल क्रीम की तरह उसको बिल्कुल ऐसा माश करें जैसे कहते हैं पंजाबी में मलीदा कड़ दे उधर।
हम्म। हाँ जी। अच्छा, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਕਦੀ ਕੀਤੀ ਟਰਾਈ?
बिल्कुल, तभी मैं बोल रहा हूं,
<laughs> अच्छा, ठीक है।
मैं अपने तजर्बे से ही सब कुछ बोलता हूं। मैं कोई किताबों में पढ़ा है, लेकिन सिर्फ किताबी ही बात नहीं करूंगा।
हाँ जी।
मैं जो मैंने अपने पचास साल के ये प्रैक्टिस में सीखा है तो उसी से जो कामयाबी मिली है तो उसको मैंने नोट किया है।
हाँ जी। तो हाँ जी। ठीक है।
अच्छा, वही नहीं, बहुत सी चीज़ें हैं भैया। अभी आप एक जनरल आपको बताऊं, और नहीं कुछ है, आप कहीं पर बीच में गए हो तो वहाँ पे अगर कहीं पे मड है तो आप मड को ऊपर लगा लो।
हम्म। हाँ। हाँ जी। हाँ जी।
आपने देखा गाय, गाय जो भैंसें हैं खासकर, वो गर्मी में क्या करती हैं, वो जाती हैं पानी में और उसके वो अपनी पूंछ के साथ अपने ऊपर सब मड वगैरह डाल लेती है, उससे बाहर निकलती है। इवन हाथी जो है वो भी अपने ऊपर मड डालता है गर्मियों में, ताकि जो है रेज का इफेक्ट ना हो।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ जी। हाँ, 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 सही बात है। तो जैसे अ, गर्मी का या धूप का, तेज़ सन का हमारी बॉडी पर, हमारी स्किन पर असर होता है या हमारी आइज़ पर भी होता है। कभी-कभी क्या होता है कि हम ज़्यादा धूप में जब ज़्यादा देर रहते हैं तो अ, हमारी आइज़ जो है रेड हो जाती है, रेडनेस आ जाती है। उस हालात में क्या करना चाहिए?
उस हालात में जो है, एक तो जैसे खीरा काट के आप लगाइए, या ठंडा पानी जो है उसके छींटे लगाइए, या आइस पैक आप बना के तो उसे आंखों पे रखिए, उससे आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगी।
हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ जी। ओके। ओके। और अम, बालों का अ- अक्सर इस सीज़न में बहुत प्रॉब्लम आता है। अभी इस इवन रिसेंटली मेरे साथ भी हो रहा है ये, और मैंने काफ़ी लोगों से बात की, हर किसी की यही बात है, हर किसी के मुंह पर कि हाँ मेरे भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, मेरे भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं। तो ये क्या रीज़न होता है कि इस स्पेसिफिकली इसी टाइम में बहुत बाल झड़ते हैं, इसका क्या रीज़न हो सकता है?
अगर खैर बाल जिनके जब झड़ते हैं तो उसका कोई ख़ास सीज़न के साथ तो वैसे नहीं होता, तो वो उनके अंदर जो है कोई कमियां आई हुई हैं, खासकर जैसे आपने कहा अगर गर्मियों में है, अगर हमने सर्दियों में प्रॉपरली खाना नहीं खाया, जैसे आजकल का रिवाज कुछ और तरह का हो गया है।
हम्म हम्म। ओके। हाँ जी। हम्म हम्म। हाँ जी।
पुराने ज़माने के में ये होता था कि खूब लोग जो है ना अलसी का यूज़ करते थे, अलसी की पिनियाँ हो गई या ड्राई फ्रूट वगैरह है, इसका कुछ ना कुछ बना के, या गुड़ गुड़ की पत बना के उसमें डाल के बना लेते थे, पट्टी वगैरह जैसे हम बोलते थे, तो वो ये चीज़ें सेवन करते थे।
हाँ जी। खाते थे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी।
तो उससे क्या है कि आपके जो बाल हैं वो मजबूत रहते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
खासकर अखरोट वगैरह जो है उसमें सिलीनियम बहुत होता है, बालों के लिए सिलीनियम चाहिए, स्किन को भी त्वचा को रखने, इसलिए जब ज़्यादा बाल गिरते हैं तो उन्हें मैं एडवाइस करूँगा होम्योपैथी में ट्राई करें, मेडिसिन है सिलीनियम।
ओके। ओके। हाँ जी। ओके। सो धूप भी कहीं ना कहीं असर करती है बालों के ऊपर।
धूप का भी असर होता है, इसलिए उसके लिए आपको मैंने जो दवाइयाँ बताई हैं जैसे नेट्रम में, मतलब अभी ये जो दवाइयाँ आपको मैंने पहले नाम लिए हैं, बेलाडोना, हाँ जी, natrum mur, natrum carb, natrum sulph, pulsatilla, glow nine, ये आप नोट कर ले बेशक सब जो जो ग्लो नाइन वगैरह, ये गर्मियों, इसमें यह है कि गर्मियों में आपको कुछ भी तकलीफ हुई ना तो ये इसी के अंडर आ जाएगी।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ हाँ। मतलब एक कोई ऐसी मेडिसिन होती है कॉमन सी कि आपको अगर मान लो रैशेज हो गए, आपको सनबर्न हो गई या आपकी आईज रेड हो गई, तो एक कॉमन कोई मेडिसिन ऐसी होती है होम्योपैथिक में?
एक नेट्रम्योर है और एक बेलाडोना है।
ओके।
और जिनको अगर हेडेक होता है और डिहाइड्रेशन हो रही है, जैसा उस डिहाइड्रेशन में कहीं को होता है प्यास ही नहीं लगती, ड्राई हो जाता है, तो उसके लिए हमारी मेडिसिन है जेलसीमियम।
हाँ जी। नहीं हो लगती है जी। ओके। तो जिससे प्यास लगनी शुरू हो जाती है।
बिल्कुल
Okay, that's good. So homeopathic में भी हर चीज़ का इलाज है, हर बीमारी का इलाज है। बस हाँ, कुछ बीमारियां जो है वो जल्दी क्योर हो जाती हैं और कुछ को थोड़ा सा लंबा टाइम लगता है। लेकिन लंबा किस तरह की बीमारियों को लगता है?
वो हमने उस टाइम टाइम लिया होता है उस बीमारी को बढ़ाने के लिए, हमने उसका ध्यान नहीं किया।
हम्म हम्म। ओके।
लाइक आप कह सकते हैं कि जो आपकी बहुत सालों से बीमारियाँ चलती आ रही हैं उनको क्योर करने में थोड़ा टाइम लगता है होम्योपैथी में, राइट?
यस या
क्योंकि अक्सर ये सुना जाता है कि नहीं होम्योपैथी में ठीक है जड़ से तो चली जाती है पर बहुत लंबा टाइम लग जाता है, और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं ये मीठी गोलियाँ इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट लोगों के ओपिनियंस हैं होम्योपैथी को लेकर भी, जिसकी वजह से हम, क्योंकि आजकल का जो वक्त है हम लोग चाहते हैं कि हर एक चीज़ फास्ट एंड फ्यूरियस हो। अगर हमें कोई बीमारी हुई है तो वो जल्दी से एलोपैथी खा के हम ठीक कर लें, लेकिन वो बीमारी कहीं ना कहीं हमारे अंदर घर बना लेती है, जड़ से नहीं निकलती।
बिल्कुल। और दूसरा जैसे पहले मैंने बताया कि होम्योपैथी में जो है दवाई जो है वो कस्टमाइज की जाती है, पेशेंट के पूरे सिम्टम देखे जाते हैं।
हम्म।
एलोपैथी की तरह नहीं है कि भाई अगर सिर, सिर दर्द है या सबको टाइलेनॉल दे दो।
हाँ जी। तो सब टैनल दे दो सबको, बुखार है टैनल ले लो।
अगर जोड़ों के दर्द है तो उसमें क्या है कि वो भी टाइलेनॉल या कोई और ऐसे पेन किलर देते हैं, उससे आपको ठीक तो नहीं होते, हाँ आपको इमीडिएटली रिलीफ मिल जाती है, वो चार घंटे या छः घंटे फिर आपने वो दवाई खा रहे हो।
हाँ जी। हम्म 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 हम्म।
लेकिन होम्योपैथी में जब आप जाओगे तो आपको पंद्रह बीस दिन के बाद में, एक महीने के बाद में धीरे धीरे आपको स्लोली आराम आना शुरू होगा। You will feel कि मुझे कंफर्ट हो रहा है।
okay. हाँ, तो होम्योपैथी में क्या है कि कॉज को, रूट को जाना जाता है कि किस वजह से ये बीमारी हुई, और जिस समय आपको वो पर्सन मिल रहा है उसकी सिचुएशन क्या है, उसकी मेंटली प्रॉब्लम उसकी क्या है, फिजिकली क्या है, कैसा वो फील करता है, क्या वो खाना पसंद करता है, किस तरह का टेस्ट है उसका, तो ये सारी चीज़ें देखकर उसकी मेडिसिन को कस्टमाइज़ किया जाता है उसके कॉज को जानकर।
बिल्कुल यस हाँ यस।
सो आई हाँ जी।
और दूसरी बात हम कर रहे थे, जैसे डायरिया या डिसेंट्री वगैरह भी हो जाती है, खासकर वो तभी होता है, एक तो डिहाइड्रेशन का, लेकिन साथ में अगर आपको फीवर वगैरह हो गया तो इसका मतलब कि आपको इन्फेक्शन हुई है।
हाँ जी। हम्म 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 ओके, अगर उसके साथ फीवर हो जाए तो।
यस, अब वो जो इन्फेक्शन हुई है और डायरिया वगैरह लगा हुआ आपको, तो उसके लिए जो है तीन चार और मेडिसिन जो इनको कवर करती हैं।
हम्म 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 हम्म, ओके।
मतलब आप दर्शक जो है मेरे ये ना समझे कि ये आप आपको होम्योपैथिक डॉक्टर को जाके ज़रूर सलाह लेनी चाहिए, और या ये कह लिए कि आप ये एक छोटी सी जो मैं आपको बता रहा हूँ एक किट बना के रखें, आपको इससे फ़ायदा होता है तो बहुत अच्छी बात है, एक टेम्परेरी आपको मिल गया तो उसके बाद में आप फौरी जो है किसी अगर नहीं फ़र्क पड़ता है तो डॉक्टर को जाए या सलाह लीजिए, उनको बताइए कि मैं ये दवाई ले रहा हूँ, आपने कुछ और देनी कर रही है।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी। या बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल।
खासकर जैसे जब फूड पॉइजनिंग अगर हो जाती है तो एक मेडिसिन हमारी आर्सेनिकम, उसका इस्तेमाल अगर 200 में किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है।
ओके।
फिर है पायरोजिनम,
हम्म हम्म। ओके।
वो भी जो है बहुत ज़्यादा हालत हो जाए।
हम्म हम्म।
अच्छा, अभी जैसे कई बार तक पानी जो है, कई जगह का पानी ख़राब होता है, तो एक कुछ ऐसी अपने फार्मेसीज में गोलियां भी मिलती हैं कि आप जैसे इंडिया ट्रैवल कर रहे हो या कहीं और जा रहे हो, जो अफ्रीकन कंट्री में जाते हो, तो वो गोली आप पानी में डाल दीजिए तो पानी वो साफ़ हो जाएगा उसका।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हम्म हम्म। ओके।
और पर्टिकुलरली मैं ये उनको कहूँगा कि वो जो गोली आप लेके जाते हो तो उसको जो है खासकर सिर्फ पीने के लिए नहीं, जब आप सुबह ब्रश वगैरह भी करते हैं तो भी आप जग में वो गोली डाल के पानी को साफ करके पीजिए, क्योंकि अब मुंह में आपके जा रहा है पानी, वो इन्फेक्शन तो एकदम से उससे होगी, वो नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ओके। पानी तो मुंह में जा रहा है यहाँ। या।
जो इसको नहीं इस्तेमाल करना चाहते, हमारे होम्योपैथी में मेडिसिन है पोडोफाइलम, तो वो पोडोफाइलम सिक्स सिक्स पोटेंसी जो है वो ले, उसके जो ड्रॉप हैं वो पानी में डाल दें,
हम्म हम्म। हम्म हम्म, हम्म। तो, अ, होम्योपैथिक मेडिसिन, अ, रूट से और कॉज को समझकर इलाज करती है हर एक बीमारी का।
उसी को समझ।
लेकिन एक बात मेरे जहन में आती है क्योंकि जब भी हो सकता है कि कुछ लोग होम्योपैथिक मेडिसिन की तरफ इसलिए भी नहीं जाते क्योंकि कई बार वो मेडिसिन इंश्योरेंस में कवर्ड नहीं होती। अक्सर कहा जाता है कि ये मेडिसिन बहुत महंगी है, आ, वो करना तो चाहते हैं लेकिन वो कहते हैं कि नहीं यार कौन पे करेगा इसके लिए बार बार, है ना, तो बेटर है कि हम फटाफट अपने इंश्योरेंस के अंडर कवर करके दूसरी मेडिसिन ले लें। तो ऐसा पॉसिबल कब हो सकता है कि इस मेडिसिन को भी आ, कवरेज में मिले?
यहाँ कनाडा में ऐसा है कि क्योंकि रेगुलेटेड है तो कुछ कंपनियाँ जो हैं, खास कंपनियाँ का मेरे कहने का मतलब कि जो एम्प्लॉयर हैं, एम्प्लॉय जिसने किया वो होम्योपैथी को उन्होंने अपने शेड्यूल में रखा है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ओके।
इतनी बड़ी, बहुत देखो कितनी बड़ी कंपनी है अपोटेक्स, उसके जो मुलाजिम हैं वो कवर है विद होम्योपैथी के लिए।
हम्म। ओके, कुछ कंपनियां आप कह रहे हो कवर करती हैं।
हाँ, तो यहाँ पे जितने भी जो मैं हमारे दर्शक सुन रहे हैं वो अपने एम्प्लॉयर को बोलें कि हमारे जो आपने बेनिफिट जो मिलते हैं उसमें आप होम्योपैथी भी इंक्लूड करो, उनके कहने से इंक्लूड होगा।
ओके। या फिर हम जो प्राइवेट, ओके, या अगर हम प्राइवेट इंश्योरेंस लेते हैं तो उनको भी हम पूछ सकते हैं कि मेरा ट्रीटमेंट चलता है तो मुझे कवर करके दो।
आप प्राइवेटली भी आप ले सकते हो। यस, उसमें आप उनको बिल्कुल आप उनको कह सकते हैं कि मुझे मुझे कवर चाहिए।
तो आपके पास अगर कोई आता है तो उसके पास अगर इंश्योरेंस प्लान है वो कवर करता है तो आप करते हैं डील उससे?
जी जी।
ओके, that's good. तो
और दूसरी चीज़ मैं ये कहूँगा सबसे कि अपनी सेहत को कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ मत करो।
हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा।
आप एक बार होटल में जाते हो खाना खाने के लिए, हालांकि आप वो ठीक है एंजॉय करने जाना चाहिए, लेकिन वो हेल्दी तो खाने होते नहीं हैं।
हाँ जी, या बिल्कुल।
तो वहाँ पर आप बैठ के चार पाँच सौ डॉलर तो वहाँ खर्च कर देते, तो यहाँ पे अगर आपको सेहत के लिए थोड़े से निकालने के पड़े तो क्या, आप ये समझ लो कि मैंने एक बार कॉफ़ी पी, खाना खा लिया, तो आपको उससे सेहत मिल गई।
खर्च कर देते हैं। कॉफ़ी पी ली कहीं, खाना खा लिया। <laughs> सही बात है, सही बात है बिल्कुल। अ, हमारा फोकस हमेशा होना चाहिए लॉन्ग टर्म पर कि लॉन्ग टर्म तक ये बीमारी मेरी कैसे ठीक रह सकती है, ना कि शॉर्ट टर्म। हम ऑलवेज शॉर्ट टर्म हम लोग अपनाते हैं क्योंकि हमें क्विक रिस्पॉन्स चाहिए, इसलिए हम एलोपैथी की तरफ ज़्यादा भागते हैं। बेशक कुछ बीमारियां जो हैं उनको एलोपैथी की ही ज़रूरत होती है क्योंकि चाहिए होता है उसमें रिजल्ट जल्दी, लेकिन अगर हो सके, अगर आप पेशेंट रख सकते हैं और आप सोचते हैं कि नहीं ये बीमारी मेरी ठीक नहीं हो रही एलोपैथी से, तो आपको ज़रूर एक बार होम्योपैथिक ट्राई करनी चाहिए। और होम्योपैथिक में हर बीमारी का इलाज है, जो कि ये ऐसी एक दवाई है जो आपकी बीमारी को, आपके मूड को, आपकी सिचुएशन को देखकर कस्टमाइज़ की जाती है। तो अगर किसी भी तरह का कोई सवाल हो, आपको कोई भी तरह की प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं, आंखें लाल हो रही हैं, बाहर कई बार धूप से हमें एलर्जी होती है, धूप में जाने से हमारी आंखें लाल हो जाती हैं, या आपको स्टमक की कोई प्रॉब्लम हो रही है, और स्पेशली जब समर आती है तो बहुत से लोगों का इम्यून सिस्टम वीक होता है, जिसकी वजह से उनकी कोई ना कोई प्रॉब्लम चलती रहती है। कभी पेट ख़राब हो गया, कभी फीवर हो गया, कभी आइज़ रेड हो गई, कभी रशेज़ हो गई।
तो आप ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं गुरुदत्त वैद्य जी को और ये आपकी बीमारी को देखकर जानकर आपको बता सकेंगे कि आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं। गुरुदत्त जी, बहुत अच्छा लगा बात करके और आप अपना वक्त निकाल कर आज आए स्टूडियो में। वक्त इजाज़त नहीं दे रहा, बातें बहुत सारी हैं, लेकिन आने वाले एपिसोड्स में करेंगे हम और बातचीत गुरुदत्त जी से। आप क्या कहना चाहेंगे जाने से पहले?
बहुत बहुत धन्यवाद जी, आप भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कि लोगों को सेहत के बारे में उनको हर तरह की जो है कि नॉलेज मुहैया करने की कोशिश आप करती हैं।
Thank you,
और कई तरह से मैंने आपके और भी प्रोग्राम देखे हैं, जैसे dietitian का हो गया, होम्योपैथी का हो गया, या और चीज़ें हैं।
thank you so much, thank you.
और जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें होम्योपैथी से ठीक हों या सारी चीज़ें एलोपैथी से ठीक हों।
हाँ जी,
एलोपैथी कोई गलत चीज़ें नहीं है, लेकिन यह है कि उसमें कुछ कुछ ऐसी चीज़ें मैं ये कहूँगा कि जहाँ पे आपको उसकी ज़रूरत, खासकर आपको कोई एक्सीडेंट हो गया, आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, आपको ब्लड चाहिए, ब्लड ट्रांसफ्यूजन है, तो वो, वो वहाँ पे।
हाँ जी, हाँ जी, वो तो वही चाहिए। हाँ जी, हाँ जी,
लेकिन कई लोगों को ये भ्रम रहता है कि जो लैब टेस्ट हैं ये भी एलोपैथी के होते हैं। नहीं, वो तो लैब टेस्ट हैं, वो आपकी बीमारी को जानने के लिए हैं, वो हमें भी उतने ही ज़रूरी हैं।
<laughs> जानने के लिए, बिल्कुल बिल्कुल।
होम्योपैथी में भी आपका हम एम आर आई हो गई, एक्सरे हो गया, अल्ट्रासाउंड हो गया, उससे बीमारी अंतर पता चलती है कि कितनी डीप है और वो उससे किस तरह से ठीक किया जा सकता है, क्या उसे ठीक भी किया जा सकता है या नहीं।
क्या बीमारी है, जी, हम्म, या नहीं,
देखिए बीमारियों में तो तीन चार है, एक होता है प्रिवेंटिव मेडिसिन होती है जो कि आप सब लोगों को अब मालूम पड़ गया कि प्रिवेंटिव क्या है जैसे अभी, और दूसरा होता है कि क्योर करने के लिए।
हाँ जी, हाँ जी,
तीसरी मेडिसिन ये होती है कि जो कंट्रोल करती है आपको बीमारी को, जैसे है मोस्टली बीमारियां जो है एलोपैथी में कंट्रोल होती हैं।
हम्म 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 हम्म, हाँ जी, ओके,
और उसके बाद एक आता है पैलिएटिव।
हम्म हम्म,
पैलिएटिव मीन बीमारी को हम ठीक नहीं कर सकते, उसको मरीज को थोड़ा सा राहत मिले ताकि वो जितनी देर तक भी इंसान जिंदा रहे उसे आराम की ज़िंदगी में रहे।
ओके, हम्म हम्म,
तो वो ये सारी चीज़ें होम्योपैथी में भी उपलब्ध हैं।
ओके, बहुत बढ़िया। तो मैं चाहूँगी आप अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर करें अगर आपसे कोई कांटेक्ट करना चाहे तो।
यस, तो मेरा नाम तो आपने पहले बताया ही है, गुरुदत्त वैद, और मेरा फ़ोन नंबर six four seven two nine two one five seven six. मैं यॉर्क यूनिवर्सिटी के बिल्कुल पास में हूँ, की कील एंड फिंच के पास।
बहुत बढ़िया,
आप कभी भी आ सकते हैं और ट्वेंटी फोर आवर, जैसे seven twenty four, anyone can call me on this number and he will get definitely some advice.
<laughs> बहुत बढ़िया। Thank you so much again, आप आए अपना वक्त निकाल के, और मिलते हैं अगली बार फिर एक नए टॉपिक के साथ।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
यस, तो चलिए जी, मैं भी लेती हूँ आप लोगों से इजाज़त। कहते हैं कि वक्त बदलते देखा है, लेकिन वक्त के साथ इंसान को भी बहुत बार बदलते बदलते देखा है। सो वक्त के साथ वक्त तो बदलता है, लेकिन वक्त के साथ इंसान भी कई बार बदल जाता है। तो इसलिए बदलिए नहीं अपने रिश्तों को, आप अपने रिश्तों में प्यार को, बॉन्ड को बना कर रखिए और दूरी बना कर रखिए, स्पेशली आज के दिनों में, क्योंकि कोविड जब तक पूरी तरह से ख़त्म नहीं हो जाता हम सबको अपना ध्यान रखना है। और अगर हम अपना ध्यान रखेंगे तो हमारे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं, हमारी फैमिली है, हम उनका भी ध्यान अच्छे से रख सकते हैं। Sanjha Punjab टीवी की हमेशा कोशिश रहेगी आपके लिए खूबसूरत नगमे, खूबसूरत जानकारी, खूबसूरत फिल्में, खबरें लाने की, और हमारी ये कोशिश हमेशा जारी रहेगी आपके लिए ख़ास। और आपकी ये ड्यूटी है कि आपने हमें देनी है फीडबैक कि आपको हमारे प्रोग्राम्स कैसे लग रहे हैं, ज़रूर कमेंट्स करिए जब भी आप हमारे प्रोग्राम्स देखें। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं, टीवी पर देख रहे हैं, आप हमें Facebook पर जाकर कमेंट करें, हमारे पेज को लाइक करें। SP24 हमारा ऐप है, उसको डाउनलोड करें, क्योंकि हमारे प्रोग्राम अगर आप देखना चाहते हैं हमेशा तो आप ऐप पर कभी भी कहीं भी हमारे प्रोग्राम्स वॉच कर सकते हैं। As a sponsor, as a guest जुड़ना चाहते हैं तो भी आप हमें कॉन्टैक्ट करें। मेरा नंबर है six four seven eight nine eight seven seven six nine. Bob Dosanjh जी का नंबर है four one six four one nine seven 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 seven. और फॉलो करें मुझे और Sanjha Punjab को ऑन सोशल मीडिया हैंडल्स। वापस फिर हाजिर होंगे एक नई जानकारी के साथ। आप अपना रखें बहुत सारा ध्यान और देखते रहें Sanjha Punjab टीवी हमारे साथ। लाइव विद ज्योति। ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਜੀ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਔਨ Sanjha Punjab ਟੀਵੀ, ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਬੋਲ।